दोस्तों, मैं सौरभ मलिक आप सभी का Only Top Study चैनल पर स्वागत करता हूं। Daily करंट अफेयर क्विज में आज हम देखेंगे 26 मई की करंट अफेयर को, जो कि सभी परीक्षाओं के लिए महत्वपूर्ण रहेगी। Daily करंट अफेयर क्विज में मैं आपको डेली 10 मिनट में 20 करंट अफेयर के क्वेश्चन आंसर्स को कवर कराता हूं, जो कि पूरे दिन की करंट अफेयर होती है। प्यारे दोस्तों, अगर आप लोग इस वीडियो का नोटिफिकेशन रेगुलर लेना चाहते हैं तो चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लेना। वीडियो को शुरू करने से पहले मैं आपसे कल की वीडियो से क्वेश्चन पूछूंगा, जिसका आंसर सभी को कमेंट बॉक्स में बताना होगा। क्वेश्चन है, त्रिपुरा पर्यटन विभाग ने किसे अपने ब्रांड एम्बेसडर के रूप में चुना है? इस क्वेश्चन का आंसर आप लोग कमेंट बॉक्स में बताइएगा। शुरू करते हैं आज की करंट अफेयर को, और पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है। हमार सुघर लायक अभियान का संबंध किस राज्य से है? तो मेरे प्यारे दोस्तों, पहले क्वेश्चन का राइट आंसर क्या रहेगा? बिल्कुल सही उत्तर आप लोगों ने किया है छत्तीसगढ़, यानी कि ए राइट आंसर हो जाएगा भाई। दूसरा क्वेश्चन आता है, the international pathogen surveillance network का संबंध किस संस्था से है? तो दूसरे क्वेश्चन का राइट आंसर क्या रहेगा? वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन, यानी कि ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों दूसरे क्वेश्चन का सही उत्तर। तीसरा क्वेश्चन आता है, Bahrain para badminton championship S L three वर्ग में पुरुषों के एकल प्रतियोगिता किसके द्वारा जीती गई? तो तीसरे क्वेश्चन का राइट आंसर क्या रहेगा? प्रमोद भगत द्वारा दोस्तों, यानी कि डी राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फोर है, पंचकर्म संकल्प का संबंध किस मंत्रालय से है? क्वेश्चन नंबर फोर का सही उत्तर रहेगा दोस्तों बंदरगाह, नौवहन और जलमार्ग मंत्रालय से संबंध है इसका। राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा क्वेश्चन नंबर फोर का सही उत्तर। क्वेश्चन नंबर फाइव है, तेलुगु कहानीकार और उपन्यासकार केतु विश्वनाथ रेड्डी का निधन हो गया, इनका संबंध किस राज्य से था? तो पांचवें क्वेश्चन का राइट आंसर क्या रहेगा दोस्तों? इनका संबंध आंध्र प्रदेश से था, यानी कि बी राइट आंसर हो जाएगा। प्यारे दोस्तों, Daily Current Affairs की PDF Download करना चाहते हैं तो Only Top Study App को डाउनलोड करके फाइव स्टार की रेटिंग कर देना, उसके बाद करंट अफेयर PDF आपको मिल जाएगी। दोस्तों, छः हज़ार क्वेश्चन आंसर्स की जो हमारी मास्टर PDF है, ये मात्र वन फिफ्टी रुपीज़ में आप डाउनलोड कर सकते हैं। इसका लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है और इस PDF में आपको सब कुछ मिल जाएगा, history, geography, polity, economics, physics, chemistry, biology, current affair, computer, static GK। इसीलिए इसको मास्टर PDF बोलते हैं। इसमें सारी चीज़ें हैं और सभी एग्जाम को ये कवर करती है। ठीक है, आप हमें व्हाट्सअप नंबर पर मैसेज करके भी इस PDF का लिंक ले सकते हैं।
छठा क्वेश्चन है, हाल ही में किस बैंक ने, ने ग्राहकों के लिए लाइव वीडियो चैट वे वेब चैट की शुरुआत की है? तो छठे क्वेश्चन का राइट आंसर क्या रहेगा दोस्तों? बैंक ऑफ बड़ौदा ने, यानी कि ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा भाई। क्वेश्चन नंबर सात आता है, हाल ही में टाटा केमिकल्स ने किसे अपने एमडी एंड सीईओ के रूप में नियुक्त किया है दोस्तों? सातवें क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा आर मुकुंदन, यानी कि right answer is option C, ये आपको याद रखना है। आठवां क्वेश्चन है, हाल ही में यूटी खादर किस राज्य की विधानसभा के पहले मुस्लिम अध्यक्ष चुने गए हैं? आठवें क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा दोस्तों कर्नाटक, आ, बिल्कुल कर्नाटक विधानसभा के, यानी कि ऑप्शन बी राइट आंसर हो जाएगा। और ये क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट है क्योंकि पहला जहां पे दोस्तों वर्ड आ जाएगा, पहले मुस्लिम अध्यक्ष बने हैं, तो ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एग्जाम में आ सकता है। क्वेश्चन नंबर नाइन है, हाल ही में भारतीय रेलवे ने किस देश को 20 ब्रॉडगेज इंजन सौंपे हैं? तो नौवें क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा ऑप्शन सी बांग्लादेश, यानी कि C is the right answer, ये आपको याद रखना है। क्वेश्चन नंबर टेन है, हाल ही में अंतरिक्ष में जाने वाली पहली अरब महिला अंतरिक्ष यात्री कौन बनी है? तो दसवें क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर क्या रहेगा? बिल्कुल सही उत्तर आप लोगों ने किया है रायाना बरनावाली, यानी कि राइट आंसर बी हो जाएगा दोस्तों दसवें क्वेश्चन का सही उत्तर। क्वेश्चन नंबर ग्यारह है, हाल ही में एपेक्स यूनिवर्सिटी जयपुर ने किसे मानद उपाधि प्रदान की है? और मेरे प्यारे दोस्तों, अगर आप लोग इस सेशन को रेगुलर देखते हैं तो प्लीज़ लाइक ज़रूर किया करें, अपने भाई बहन दोस्त जो भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम की तैयारी करते हैं उन तक भी वीडियो को ज़रूर शेयर कर दिया करें। ग्यारहवें क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा सोनू सूद, यानी कि सी राइट आंसर दोस्तों हो जाएगा। बारहवां क्वेश्चन है, हाल ही में कहाँ डिजिटल इंडिया संवाद आयोजित किया गया है? बारहवें क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर क्या रहेगा? बिल्कुल सही उत्तर आप लोगों ने किया है मुंबई, यानी कि B is the right answer. Question number thirteen है, हाल ही में जारी हैंके के वार्षिक दुख सूचकांक में कौन शीर्ष पर रहा है? तो थर्टीन क्वेश्चन का राइट आंसर क्या रहेगा दोस्तों? जिम्बाब्वे, यानी कि ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है, हाल ही में कहाँ हैरिस पार्क का नाम बदलकर लिटिल इंडिया किया गया है? मेरे प्यारे दोस्तों क्वेश्चन नंबर फोर्टीन का राइट आंसर क्या रहेगा? काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये। ये दोस्तों नाम बदलकर किया गया है ऑस्ट्रेलिया में, यानी कि ऑप्शन सी राइट आंसर हो जाएगा फोर्टीन क्वेश्चन का सही उत्तर। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन है, हाल ही में किसे बास्केटबॉल फेडरेशन ऑफ इंडिया के अध्यक्ष के रूप में चुना गया है? पंद्रहवें क्वेश्चन का राइट आंसर क्या रहेगा?
बिल्कुल से डॉक्टर के गोविंद राज, यानी कि बी राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों पंद्रहवें क्वेश्चन का सही उत्तर। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन है, हाल ही में किसे भारतीय सेना का नया एमजीएस नियुक्त किया गया है? इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा अमरदीप सिंह ओजला, यानी कि ऑप्शन सी राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों सोलहवें क्वेश्चन का सही उत्तर। क्वेश्चन नंबर सत्रह है, किसे हाल ही में ताइक्वांडो इंडिया के महासचिव के रूप में चुना गया है? तो सत्रहवें क्वेश्चन का सही उत्तर क्या रहेगा? ऑप्शन हो जाएगा दोस्तों ए राइट आंसर, ठीक है, अमित धमाल, यानी कि A is the right answer, ये आपको याद रखना है। क्वेश्चन नंबर 18 है, किसे हाल ही में ताइक्वांडो इंडिया के वरिष्ठ उपाध्यक्ष के रूप में चुना गया है? अट्ठारहवें क्वेश्चन का राइट आंसर क्या रहेगा? ऑप्शन दोस्तों हो जाएगा वीना अरोड़ा, यानी कि बी राइट आंसर हो जाएगा अट्ठारहवें क्वेश्चन का सही उत्तर, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 19 है, ई गवर्नेंस हासिल करने वाला भारत का पहला पूर्ण रूप से ई गवर्नेंस राज्य कौन सा बन गया है? उन्नीसवें क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर क्या रहेगा? बिल्कुल सही उत्तर है केरल, यानी कि सी राइट आंसर हो जाएगा भाई। क्वेश्चन नंबर 20 है, हाल ही में किस राज्य ने सरकारी योजनाओं और सेवाओं को नागरिकों के दरवाजे तक पहुंचाने के लिए शासन प्रयोगदारी पहल शुरू की है? दोस्तों बीसवें क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा महाराष्ट्र सरकार ने, यानी कि ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा भाई। ये तो थे हमारे 20 करंट अफेयर के क्वेश्चन आंसर्स। अब बात करते हैं आज के होमवर्क के बारे में। आज का हमारा होमवर्क का क्वेश्चन है, हाल ही में किसे स्विमिंग फेडरेशन के अध्यक्ष के रूप में चुना गया है? तो जल्दी से इस क्वेश्चन का आंसर कमेंट बॉक्स में बता दीजिएगा और जो इसका सही उत्तर रहेगा दोस्तों वो मैं आपको कल की वीडियो में बता दूंगा, ठीक है। आज का हमारा क्वेश्चन ऑफ द डे है, भारत चीन सीमा की लंबाई कितनी है? मेरे प्यारे दोस्तों पाँच सेकंड का समय मिलता है, जल्दी से आंसर बताइए कमेंट बॉक्स में। देखिए भारत चीन सीमा की लंबाई कितनी है तो चौंतीस सौ अट्ठासी किलोमीटर, यानी कि बी राइट आंसर हो जाएगा। I hope कि आप सबने भी यही आंसर किया होगा। कल का हमारा होमवर्क का क्वेश्चन था, हाल ही में दुनिया का सबसे बड़ा कार निर्यातक कौन बना है? तो राइट आंसर रहेगा चीन। तो ये भी आपके लिए दोस्तों इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखना है। प्यारे दोस्तों Only Top Study App को डाउनलोड करके आप Daily Current Affairs की PDF प्राप्त कर सकते हैं। जैसे आप Only Top Study App को डाउनलोड करेंगे, फाइव स्टार की रेटिंग कर देंगे, तो ये PDF आपको फ्री में मिल जाएगी।
और 6000 के क्वेश्चन आंसर्स की जो हमारी मास्टर PDF है ये दोस्तों आपको मिलेगी वन फिफ्टी रुपीज़ में हमारी वेबसाइट से, और इस PDF का लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है। अगर आपको वहाँ पर कोई प्रॉब्लम आती है या फिर डायरेक्टली लिंक चाहिए आपको व्हाट्सअप पे, तो व्हाट्सअप मैसेज कर देना इस नंबर पे, आपको व्हाट्सअप पर भी लिंक भेज दिया जाएगा और PDF भी व्हाट्सअप पर मिल जाएगी। इस PDF की खास बात दोस्तों यह है कि इसमें सारे सब्जेक्ट कवर किए गए हैं और सभी परीक्षाओं के लिए महत्वपूर्ण है। वीडियो पसंद आती है तो लाइक कर देना, शेयर कर देना अपने दोस्तों के साथ में। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर ऑन कर लेना ताकि आगे आने वाली कोई भी वीडियो मिस ना हो और आप रेगुलरली इसी प्रकार से सारी वीडियोस देखते रहें। मास्टर PDF दोस्तों ध्यान रखना, ये आपको व्हाट्सअप नंबर पर मैसेज करने पर भी मिल जाती है और नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जो लिंक है उस पर क्लिक करने पर भी ये PDF मिल जाती है। Thank you so much, bye bye everyone, take care, ख्याल रखें अपना।